तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, CoinDCX ने लिख रखा है कि डिपॉजिट बंद। तो क्या डिपॉजिट सही में बंद हो गए या फिर इन्होंने कोई दूसरा मेथड दिया है जिससे हम डिपॉजिट कर सकें, या फिर डिपॉजिट काम कर भी रहे हैं या फिर नहीं। तो इन्हीं सारे सवालों के जवाब आपको आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं, क्योंकि आपको बिल्कुल डिपॉजिट विद प्रूफ के साथ करके मैं दिखाऊंगा और विड्रॉल भी करके दिखाऊंगा। तो देखेंगे हो रहे हैं या नहीं डिपॉजिट और विड्रॉल्स। तो देखो, जब भी आप यहाँ पर ऐड फंड पे क्लिक करते हो, सिंपली यहाँ पर आपको पता ही है कि सौ रुपये आपको मिनिमम डिपॉजिट करने पड़ते हैं। यहाँ पर सौ रुपये मैंने पहले से ही अवेलेबल डाल रखे हैं, तो जैसे ही मैं सौ रुपये दोबारा और करूँगा तो ये दो सौ हो जाएंगे, तो इससे हमें पता चल जाएगा। और यहाँ पर अगर मैं चेंज का ऑप्शन क्लिक करता हूँ तो कोई दूसरा पेमेंट मेथड नहीं है, एक ही दिखाई दे रहा है। इसीलिए यहाँ पर डायरेक्ट ही सौ रुपये करके और कंटिन्यू टू पे मैं कर दूँ तो यहाँ पर सीधा ये वाला इंटरफेस निकल के आ जाता है। गॉट it, सीधा ये वाला इंटरफेस निकल के आ जाता है, जिससे मैं अपने बैंक की ऐप के अंदर जाके यहाँ पर डिपॉजिट कर सकता हूँ। तो डिपॉजिट का ऑप्शन तो है, ऐसा नहीं है कि डिपॉजिट बंद कर दिए गए हैं, डिपॉजिट का ऑप्शन तो है। और यहाँ पर आप, आप देख भी सकते हैं I M P S, N E F T, R T G S तीनों ही तरीकों से आप डिपॉजिट कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करना चाहता हूं कि I am P S से ही डिपॉजिट करें, आर टी जी एस या एन ई एफ टी से डिपॉजिट ना करें, उसमें टाइम ज़्यादा लग जाता है। और यू पी आई तो बिल्कुल करनी ही नहीं है, सीधे सीधे शब्दों में यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ये सारी डिटेल्स हमें कॉपी पेस्ट करके डालनी है और डिपॉजिट करना है, जिसका प्रोसीजर आपको पता ही है, अपने बैंक की ऐप को खोल के ट्रांसफ़र मनी करके और यहाँ पर आपको कॉपी पेस्ट करनी होंगी ये सारी डिटेल्स। और लास्ट में रिमार्क में आपको अपना फ़ोन नंबर डालना पड़ेगा, जो कि यहाँ पर आपको रिमार्क नोट्स में ये दे रखा है, वो डालना पड़ेगा। तो मैं अभी यहाँ पर डिपॉजिट करता हूँ और फिर हम देखते हैं। तो मैंने यहाँ पर अपने बैंक से पैसे डिपॉजिट कर दिए हैं, बैंक से पैसे कट चुके हैं और यहाँ पर मैं अब डिपॉजिट तो कर ही दिया है, तो I have paid पे क्लिक कर देता हूँ सिंपली। और यहाँ पर अब इन लोगों ने ये सहूलियत कर दी है कि अब रेफरेंस आईडी दोबारा आ आके वापस नहीं डालनी पड़ रही है, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। यहाँ पर पहले ही अपने ही आप ये वेरीफाई पे लगा देता है, किसी तरह का रेफरेंस आईडी अब नहीं मांग रहा। तो इस पर ओके पे क्लिक कर देते हैं सिंपली, और आप देख सकते हैं ओके पे क्लिक करते ही दो सौ रुपये आ चुके हैं। यहाँ पर छूटते के साथ ही एक सेकंड का भी टाइम नहीं लगा, मैंने डिपॉजिट करा वहाँ से। यहाँ पर आपको आपके सामने का ही सीन है, बिल्कुल दो सौ के दो सौ आप यहाँ पर आ चुके हैं। यहाँ पर इन प्रोसेस भले ही ये दिखा रहा हो, लेकिन दो सौ रुपये पूरे अकाउंट के अंदर आ चुके हैं, बिल्कुल एक मिनट का भी टाइम नहीं लगा। तो यहाँ से विद प्रूफ मैंने आपको दिखा दिया कि डिपॉजिट बिल्कुल स्मूथली एकदम पानी की तरह काम कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आ रही, ठीक है, बिल्कुल एक सेकंड के अंदर। अब विड्रॉल फंड पे क्लिक करके हम विड्रॉल भी करके देख लेते हैं कि विड्रॉल काम कर रहे हैं या नहीं। बाय the way deposit और विड्रॉल दोनों में ही कोई भी एक रुपये का भी चार्जेस CoinDCX हमसे चार्ज नहीं करता। तो दो सौ रुपये पूरे ही हम यहाँ पर विड्रॉल करके देखते हैं, कंटिन्यू। और ये मेरा फ़ोन नंबर है जिस पे ओ टी पी आएगा। ओ टी पी आते के साथ ही देखते हैं विड्रॉल होने में कितना टाइम लग रहा है, क्योंकि डिपॉजिट तो बिल्कुल ऐसे ही हो गया, पता भी नहीं चला। डिपॉजिट के लिए ये डाल दिया, मैसेज यहाँ पर आ, आ रहा है, और थोड़ी ही देर में यहाँ पर मैसेज भी आ जाएगा कि डिपॉजिट भी सक्सेसफुली हो चुके हैं, क्योंकि डिपॉजिट्स में कभी भी 10 सेकंड से ज़्यादा, 10 भी 2-3 सेकंड से ज़्यादा का टाइम नहीं लगा है। तो यहाँ पर ये कंप्लीटेड लिख के आ चुका है, इसका मतलब डिपॉजिट ये आ गए, डिपॉजिट सक्सेसफुली हो चुका है। ये मेरा बैंक अलर्ट की तरफ से सक्सेसफुल हो चुका है, credit of IMPS transaction successfully deposit हो चुका है, मेरा विड्रॉल भी सक्सेसफुली हो चुका है, डिपॉजिट भी। तो दोनों चीज़ें बिल्कुल स्मूथली काम कर रही हैं, मैंने आपको विद प्रूफ यहाँ पर दिखा दिया। लेकिन हुआ यह है कि एक जो मेथड है ना वो यहाँ पर CoinDCX ने निकाल दिया है, जो दूसरा मेथड था डिपॉजिट करने वाला। लेकिन आपको एक बात खास ध्यान रखनी है, जब भी आप कॉपी पेस्ट कर रहे हो अपनी डिटेल यहाँ से अपने बैंक की ऐप से डिपॉजिट करने के लिए, तब आपको वहाँ पर एक बार जो आई I F S C code होता है वो अपने आप ले लेता है, जो बैंक का ऐप होता है, आपको उसे हटा देना है और यहाँ पर ऐप के अंदर जो I F S C code दे रखा होगा उसी I F S C code को कॉपी करके वहाँ पर पेस्ट करना है। और ट्रांसफ़र हमेशा वन टाइम ट्रांसफ़र करना, बेनिफिशियरी वगैरह ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बेनिफिशियरी ऐड करने से अब इन लोगों ने यहाँ पर बदल दिया, अकाउंट जो डिटेल है वो बदल दी और हमने वहाँ पर बेनिफिशियरी ऐड कर रखा है, तो ऐसे में डिपॉजिट हो जाता है रिजेक्ट, कैंसिल हो जाता है, फिर 7 दिन 14 दिन तक वेट करना पड़ता है, तब जाके कहीं डिपॉजिट हमें वापस मिलता है। तो वन टाइम ट्रांसफ़र ही आपको करना है, क्योंकि डिपॉजिट और विड्रॉल तो धड़ाधड़ हो जाते हैं, एक सेकंड का भी टाइम नहीं लग रहा, आपको देखने को यहाँ पर मिल ही गया है और कोई चार्जेस भी नहीं है। तो इस तरह से आप डिपॉजिट और विड्रॉल कर पाएंगे, कोई बंद नहीं हुआ है, बिल्कुल स्मूथली काम कर रहे हैं। तो इतना ही था इस वीडियो में। अगर आपको इस वीडियो से कोई वैल्यू मिली तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना ध्यान रखिए, मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में।